Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ऐसी नाश्ता की रेसिपी फ्रेंड्स जिसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलो देर ना करते हुए इस नाश्ते को बनाते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सिंग बाउल लीजिए और आधी कप मैंने इस तरह से बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी ना हो तो मिक्सर जार में डाल के इस तरह से मोटे वाली सूजी को इस तरह से बारीक बना सकते हैं। तो एक से दो बार पीसने से ना बहुत ही आसानी से इस तरह से बारीक हो जाता है। तो आधी कप मैंने सूजी डाले हैं और आधी कप मैंने इसमें बेसन डाले हैं। इस नाश्ते को हम सूजी और बेसन से बना के तैयार करेंगे फ्रेंड्स, जो बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। इस तरह से घर में रखी बेसिक सामानों से हम बहुत ही यूनिक और बहुत ही अलग तरह के बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बना के तैयार करेंगे। तो इस तरह से मैंने दोनों की क्वान्टिटी सेम रखी है, आधी आधी कप। तो एक कप मैंने इस तरह से पानी डाले हैं, सेम कप में इस तरह से मैंने आधी कप पहले पानी डाले हैं। मैंने पूरा पानी को एक साथ नहीं डाला है, थोड़ा थोड़ा करके डालें। पहले मैंने आधी कप पानी को इस तरह से डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है और अच्छे से इस तरह से मिक्स करने के बाद ना जो आधी बचे ना उसको इस तरह से डाल दीजिए। टोटल मैंने इसमें एक कप पानी डाले हैं, आधी कप सूजी, आधी कप बेसन और एक कप पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हमको ज़्यादा अभी पानी नहीं डालना है, सिर्फ एक कप इस तरह से पानी डाल के ना अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसको इस तरह से स्मूथ हमको इसका इसका बैटर बना के तैयार करेंगे। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बेसन में हल्का सा लम्स पड़ता है ना, तो इस तरह से हल्के हाथों से मिक्स करने से ना बहुत ही अच्छे से हमारा बैटर बन के तैयार हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद आधी छोटी चम्मच इसमें मैंने कूटे हुई लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। और इस नाश्ते को हेल्दी बनाने के लिए एक गाजर को मैंने इस तरह से बारीक बारीक चॉप कर लिया। आप चाहो तो इसमें ग्रेट करके ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। मैं इस तरह से बारीक बारीक चॉप करके डालें, इसे खाने में बहुत ही क्रंचनेस। एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से बारीक टुकड़ों में कट करके डाल दीजिए और एक शिमला मिर्च को भी इसी तरह से बारीक कट करके डाल देना है। इस तरह से हम बहुत ही हेल्दी तरीके से इस नाश्ते को बना के तैयार करेंगे। और बारीक कटी एक टमाटर डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मुझे थोड़ा सा ठीक लगा तो मैंने दो चम्मच पानी और डाले हैं। इस तरह से पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें सब्जियाँ डाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैंने सिंपली सब्जियों से बना के तैयार कर रही हूँ। आधी छोटी चम्मच नमक के नमक अपनी टेस्ट के अनुसार डालें और आधी छोटी चम्मच इसमें मैंने खड़ा जीरा डाले हैं। जीरा से ना हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा से फ्लेवर आएगा, तो जीरा स्किप ना कीजिएगा। तो इस तरह से जीरा डालने के बाद ना चम्मच इसमें मैंने कस्तूरी मेथी डालें। अगर आपके पास कस्तूरी मेथी ना हो तो इसमें बारीक कटी हुई धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। कस्तूरी मेथी से भी ना हमारे नाश्ते में अलग से फ्लेवर आएगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इस नाश्ते को फ्लफ़ी सॉफ्ट बनाने के लिए मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच इनो सॉल्ट डाले हैं। अगर आपके पास इनो सॉल्ट ना हो तो खाने वाला सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक चम्मच पानी डालिए ताकि हमारा इनो अच्छे से एक्टिव हो जाए और हमारा नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हो। तो इस तरह से इनो डालने के बाद ना अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस तरह से हम बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से इस नाश्ते को बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। बनने के बाद ना फ्रेंड्स ये बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होती है। बैटर को अच्छे से मिला लीजिए। और इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने इस तरह से पैन का ये इस्तेमाल किया। आप जो तो कढ़ाई तवा किसी में भी बना सकते हैं। तो एक चम्मच तेल को इस तरह से फैला देना है इस नाश्ते को बनाने में तेल बहुत कम लगता है फ्रेंड्स। तो तेल अच्छे से फैलाने के बाद ना जो सफ़ेद वाली तिल आती है ना, उसको इस तरह से मैंने किनारों में डाल दिए हैं ताकि हमारे नाश्ता दिखने में भी अच्छा लगे और तिल का हल्का सा क्रंचनेस बना रहेगा, जिससे हमारा नाश्ता और बहुत ही यम्मी बन के तैयार होगी। तो बैटर को अच्छे से मिलाते हुए ना एक चम्मच भर के उठाइए इस तरह से और हल्के हाथों से इस तरह से इसको फिनिशिंग दे देना है। ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा, मीडियम ही इसको हम इस तरह जैसे चीले बनाते ना उसी तरह से सेम प्रोसेस इसको हमको बना के तैयार कर लेना है। तो इस तरह से मैंने अच्छे से फिनिशिंग दे दिया है और इस नाश्ते को डालते समय ना गैस का फ्लेम लो रखे फ्रेंड्स, ताकि ना हमारे नाश्ते नीचे से जले ना। तो अच्छे से इस तरह से फिनिशिंग देने के बाद इसको ढक देना है और इस नाश्ते को हम लो टू मीडियम गैस में ही पका के तैयार करेंगे। ढकने के बाद ना तीन से चार मिनट तक ऊपर ऊपर का हल्का सा कलर चेंज होने तक इस नाश्ते को पका के तैयार करेंगे। तीन से चार मिनट में ना नीचे ऊपर से बहुत ही अच्छे से हमारे नाश्ते पक्के तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह से मैंने तीन से चार मिनट ढक्कन को हटा के इस तरह से चेक कीजिए, देख सकते हैं आप ऊपर से बहुत ही अच्छे से हमारे नाश्ते पक्के तैयार हो गए। तो इस तरह से ऊपर में हल्का सा तेल को इस तरह से डाल दीजिए और हल्का सा मैंने सफ़ेद वाली तिल को ऊपर से डाल दीजिए ताकि हमारे नाश्ते में ऊपर नीचे दोनों से क्रंचनेस बना रहे और बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो। तो इस तरह से तिल डालने के बाद ना सावधानी से इसको पलट देना है। बहुत ही आसानी से पलट जाता है, आप देख भी सकते हैं और कितने अच्छे से हमारे नाश्ते में कलर आए। इस तरह से बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से कम तेल में इस तरह से बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स, जो सभी को ज़रूर सी पसंद आएगा। तो इस तरह से हल्का सा प्रेस करते हुए ना हमको दोनों तरफ को अच्छे से पका लेना है। दोनों तरफ अच्छे से पकने के बाद इसको निकाल लीजिए और बचे वाले बैटर को ना सेम प्रोसेस से इसी तरह से हमको बना के तैयार कर लेना है। एक और मैं करके दिखाती हूँ। पैन में एक चम्मच तेल फैलाने के बाद सफ़ेद वाले तिल डाल दीजिए और बैटर को अच्छे से मिलाते हुए एक चम्मच डाल के अच्छे से फैला देना, जैसे चीले बनाते हैं ना उसी तरह से, और ढक के लो टू मीडियम गैस में इसको पका लेना है। इस तरह से कलर चेंज होने के बाद ना तेल और सफ़ेद वाले तिल डाल के ना इस तरह से पलट के अलटते पलटते हल्का सा प्रेस करते तक हमको पका लेना है। इस तरह से हम बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से इस नाश्ते को बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं, जो छोटों से लेके बड़ों को खूब पसंद आएगी। तो इस नाश्ते को पकाने में ज़्यादा समय नहीं लगता फ्रेंड्स, तो बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इस तरह से पकने के बाद इसको प्लेट में निकालिए और आप देख सकते हैं कितना स्वादिष्ट हमारा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। बहुत ही सॉफ्ट जालीदार हमारा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। इसको अपने मनपसंद अनुसार चटनी या सॉस के साथ इसको इंजॉय कर सकते हैं। तो इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके daily new रेसिपी देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी होगी तो फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो इसी तरह स्वादिष्ट रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.